जय हिंद दोस्तों, मैं मनीष कुमार स्वागत करता हूं आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं pm internship scheme 2024 के बारे में। दोस्तों ये क्या है, कैसे इसका फॉर्म फिल करेंगे, सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों ये समझना होगा कि ये pm internship scheme है क्या। सबसे पहले इसको जान लेते हैं। तो इसको जानने के लिए आ जाइएगा यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट पर। अब यहाँ दोस्तों देखेंगे आपको दिखाई मिलेगा एफ ए क्यू एस लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हिंदी वाले पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड कर लेंगे, कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। इसको मैं और जूम करके आपको समझा देता हूँ ये है क्या चीज़। तो अब यहाँ देखिए सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, प्रधानमंत्री इंटर्नशिप योजना पी एम आई एस क्या है। तो इसको समझते ये है क्या। तो देखिए दिया गया है प्रधानमंत्री इंटर्नशिप योजना भारत सरकार की एक पहल है जिसका उद्देश्य युवाओं को भारत की शीर्ष 500 कंपनियों में internship, internship के अवसर प्रदान करना है। यह कार्यक्रम युवाओं को विभिन्न क्षेत्रों में वास्तविक जीवन के व्यावसायिक वातावरण से परिचित करा, कराता है, जिससे उन्हें मूल्यवान कौशल और कार्य अनुभव प्राप्त करने में मदद मिलती है। इस योजना का लक्ष्य पाँच वर्षों में युवाओं को एक करोड़ internship प्रदान करना है। यानी कि कुल मिला के इसका अर्थ ये हुआ कि ये जो प्रधानमंत्री इंटर्नशिप योजना है, इसमें जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे और आपको जब शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा तो भारत की जो बहुउद्देशीय कंपनियां हैं, पाँच सौ जो कंपनियां हैं, अच्छी अच्छी कंपनी, उसमें आपको ट्रेनिंग के लिए भेजा जाएगा। इसमें कोई आपको रोज़गार नहीं मिलेगा। आप जिस भी स्किल से या जिस भी क्षेत्र से आप अपनी पढ़ाई किए हैं उसी क्षेत्र में आपको इन कंपनियों में ट्रेनिंग मिलेगा। वो क्या-क्या है वो आगे मैं बताता हूँ, ठीक है। उसके बाद जो है इसमें कोई आपको मान लीजिए कि रोज़गार मिल जाए इससे, तो ऐसा नहीं है, बस आपको एक ट्रेनिंग मिलेगा। अब ये देखिए internship क्या है, मुझे internship क्यों करनी चाहिए दिया गया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि internship इंटर्न और कंपनी के बीच एक व्यवस्था है जिसमें कंपनी इंटर्न को व्यवसाय या संगठन के वास्तविक जीवन के माहौल में प्रशिक्षण, अनुभव और कौशल प्राप्त करने का अवसर प्रदान करती है। यानी कि सीधा-सीधा आपको जो है आपको प्रशिक्षण मिलेगा, एक अनुभव मिलेगा और उससे जो आपको सीखने को मिलेगा वो उसमें आप काफ़ी दक्ष हो जाएंगे उस, उस क्षेत्र में। यही मतलब इसका हुआ ये अर्थ। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए दोस्तों दिया गया है प्रधानमंत्री इंटर्नशिप योजना के माध्यम से मुझे किस प्रकार की internship मिलेगी। तो यहाँ पे दिया गया है योग्य उम्मीदवारों को आईटी, सॉफ्टवेयर विकास, बैंकिंग, वित्तीय सेवाएं, तेल, गैस और ऊर्जा, धातु खनन, MFCG, fast moving consumer goods, दूरसंचार, बुनियादी ढांचा और निर्माण, खुदरा उपभोक्ता टिकाऊ वस्तुएं, सीमेंट और निर्माण सामग्री, ऑटोमोटिव, फार्मास्यूटिकल, विमानन और रक्षा विनिर्माण और औद्योगिक रसायन, मीडिया, मनोरंजन और शिक्षा, कृषि संबंध परामर्श सेवाएं, कपड़ा विनिर्माण, रत्न और आभूषण, यात्रा और आतिथ्य और स्वास्थ्य सेवा सहित विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न भूमिकाओं में internship मिलेगी। विभिन्न क्षेत्रों में अवसर प्रदान करने वाली कंपनियों को देखने के लिए यहाँ क्लिक करें तो वो भी आपको देखने को मिल जाएगा वेबसाइट पे। ठीक है, तो यानी कि इन इन क्षेत्रों में आपको यहाँ पे internship मिलेगा। इन इन क्षेत्रों में आप अपने कौशल को बढ़ा सकते हैं, ट्रेनिंग मिलेगा। अब दोस्तों देखिए दिया गया है internship की अवधि क्या है, तो ये बारह महीने यानी कि एक साल के लिए ये आपका ट्रेनिंग होगा। क्या मैं अपनी internship के दौरान कक्षा में बैठूंगा? तो हाँ, ये दिया गया है कि कम से कम आप छः महीने वास्तविक काल अनुभव नौकरी में के माहौल में बिताया जाना चाहिए। यानी कि आपको जो छः माह इसमें लोग ट्रेनिंग देंगे वो एक नौकरी की तरह देंगे, जैसे कि आप उसमें जॉब कर रहे हैं, किस प्रकार से काम करना है, वो सारी आपको ट्रेनिंग यहाँ पे मिलेगी। पेशेवर सेट में वास्तविक दुनिया के अनुभव पर केंद्रित होगी, यानी कि आपको वास्तविक रूप से ट्रेनिंग यहाँ पे दिया जाएगा। क्या मुझे internship के बाद नौकरी मिलेगी? तो देखिए यहाँ पे कोई गारंटी नहीं है कि आपको नौकरी उसी कंपनी में मिल जाए। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पे पात्रता मापदंड यानी कि कौन-कौन लोग इसको भर सकते हैं। तो आप भारत के नागरिक हों, आयु आपका इक्कीस से चौबीस वर्ष के बीच में होनी चाहिए, आपको पूर्णकालिक रूप से नौकरी में नहीं होना चाहिए, यानी कि यदि आप कोई जॉब कर रहे हैं सरकारी तौर पे तो आप इसमें नहीं भर सकते हैं। यहाँ पे ऑनलाइन या दूरस्थ शिक्षा कार्यक्रमों में नामांकित उम्मीदवार पात्र, यानी कि आप ऑनलाइन अगर पढ़ा रहे हैं कहीं तो आप इसमें पात्र हो सकते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए आपके पास आपका कक्षा दस का मार्कशीट होना चाहिए, कक्षा बारह का मार्कशीट होना चाहिए। उसके बाद या तो आप मान लीजिए आईटीआई किए हों या तो पॉलिटेक्निक किए हों, साथ में यहाँ पे आप BA, BSc, BCom, BBA, B BBA, B pharma आदि जैसे स्नातक डिग्री आपके पास है तो आप एलिजिबल होंगे। अब दोस्तों आगे बढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पे दिया गया है प्रधानमंत्री internship योजना के लिए कौन पात्र नहीं है। तो यहाँ पे दिया गया है यदि आपकी आयु चौबीस वर्ष से अधिक है तो आप पात्र नहीं होंगे। जैसे कि आपके पास उच्च योग्यताएं हैं, जैसे सीए का हो गया, C A M S, C S, M B B S, तो ये सब देखिए आप पढ़ सकते हैं यहाँ से, तो ये लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। और भी दोस्तों यहाँ पे देखिए जानकारी दिया गया है, जैसे कि आपको वित्तीय सहायता मिलेगी तो internship में शामिल होने के बाद यहाँ पे बारह महीने की internship पूरी अवधि के लिए पाँच हज़ार की मासिक सहायता मिलेगी, यानी कि पाँच हज़ार रुपये का सहायता आपको प्रधानमंत्री की तरफ से दिया जाएगा। और जो कंपनी है आपके अच्छे आचरण आदि से संबंधित कंपनी की नीति के आधार पे हर महीने पाँच सौ रुपये जारी करेगी, यानी पाँच सौ रुपये कंपनी भी देगी और पाँच हज़ार रुपये सरकार देगी। इसके बाद देखिए दिया गया है जो आपका पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में जाएगा, यानी कि यानी कि जो आपके बैंक अकाउंट, जो आपका आधार कार्ड है, जिस बैंक अकाउंट से सीडिंग होगा उसी खाते में आपका पैसा जाएगा। तो आधार सीडिंग क्या है, इस पर मैं एक वीडियो बनाया हुआ हूँ, चेक कर सकते हैं कि आपका कि आधार कार्ड किस बैंक से जुड़ा हुआ है, तो उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक इस वीडियो का यहाँ पे दे दूँगा, ठीक है। उसके बाद देखिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो यहाँ पे दिया गया है इसके बारे में आधार से जुड़ा बैंक। अब देखिए यहाँ पे आवेदन की प्रक्रिया दिया गया है कि आवेदन की प्रक्रिया कैसे किया जाएगा, तो इसको आप पढ़ सकते हैं। और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें जिसको कि आप स्वयं से पढ़ सकते हैं, तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी वो मैं बता दिया हूँ, और भी आप जो है पढ़ने के लिए नीचे पढ़ सकते हैं, आसान शब्दों में दिया गया है। जैसे कि पंजीकरण के लिए आपको आधार कार्ड चाहिए, शैक्षिक प्रमाण पत्र चाहिए, फ़ोटो चाहिए आपको। तो दोस्तों जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ था वो मैं बता दिया हूँ, और भी नीचे है तो इसको आप स्वयं से एक बार पढ़ लीजिएगा। अब चलते हैं दोस्तों कि अप्लाई की प्रक्रिया क्या है, कैसे अप्लाई करेंगे। तो आ जाइएगा मेन वेबसाइट पे, आ जाइए यहाँ पे आ जाइएगा वेबसाइट पे। अब देखेंगे यहाँ पे यूथ रजिस्ट्रेशन दिया गया है, तो सिंपल इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे, यहाँ अपना मोबाइल नंबर डालेंगे आप और सबमिट करेंगे। तो दोस्तों मैं रजिस्ट्रेशन करके आपको दिखा सकता हूँ कैसे करना है, लेकिन मैं कर नहीं पाऊँगा क्योंकि मेरा आधार कार्ड 24 प्लस के ऊपर है, ये रिजेक्ट कर देगा। इसको डिजी लॉकर से वेरीफाई करना पड़ेगा। तो जैसे ही कोई कैंडिडेट मुझे मिल जाएगा 21 से लेकर 24 वर्ष के भीतर का, तो मैं इस पर कैसे आवेदन करना है उस पर वीडियो लेके आ जाऊंगा। तो आशा करूंगा दोस्तों वीडियो आपको समझ में आई होगी, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। अब आए दोस्तों, thank you for watching.